नमस्कार। मित्रों, यदि आपका कोई बैंक अकाउंट किसी पोस्ट ऑफिस में है या आपने किसी पोस्ट ऑफिस से कोई किसान विकास पत्र या राष्ट्रीय बचत पत्र जैसा निवेश कर रखा है तो आपका लेना देना पोस्ट ऑफिस से कभी न कभी ज़रूर ही पड़ा होगा। आपको इन बचत पत्रों को लेने के लिए या इनका परिपक्वता के बाद, मैच्योरिटी के बाद भुगतान लेने के लिए पोस्ट ऑफिस में जाना पड़ा होगा। और अगर ऐसा कुछ नहीं है तो भी पोस्ट ऑफिस में हर आम आदमी कम से कम रजिस्ट्री करने के लिए अपने किसी लेटर को, चिट्ठी को, डाक को पोस्ट करने के लिए, स्पीड पोस्ट करने के लिए ज़रूर ही पोस्ट ऑफिस में जाता है। और ऐसे आम आदमी को अक्सर ये वहाँ से सुनने को मिलता है कि अभी हमारे यहाँ काम नहीं हो रहा है क्योंकि सर्वर डाउन है। जी हाँ, ये सर्वर डाउन होने की समस्या से हर आदमी का किसी न किसी रूप में पाला पड़ता रहता है और इस समस्या से हर कोई रूबरू होता रहता है। सर्वर डाउन की समस्या क्या होती है, क्यों होती है और इस संबंध में स्वयं डाक विभाग का क्या कहना है, इसके संबंध में आज हम इस वीडियो में चर्चा कर रहे हैं। सर्वर डाउन होने की समस्या यदि देखा जाए तो बहुत गंभीर समस्या है, एक बहुत बड़ा समस्या है। लेकिन चूंकि एक व्यक्ति जब कहीं किसी डाकघर में जाता है तो उसका एक छोटा सा ही कोई काम होता है जो अगर हो गया तो ठीक, नहीं हुआ तो किसी दूसरे डाकघर से जाकर वो अपना वो काम करवा लेता है। लेकिन अगर मान लीजिए किसी डाकघर में आपका बचत खाता है, सेविंग अकाउंट है, जिसमें आपको पैसा जमा करना है, या अगर मान लीजिए किसी बीमारी की स्थिति में या किसी बहुत ही इमरजेंसी की स्थिति में आपको अपने उस बचत खाते से पैसा निकालना है, विड्रॉ करना है, और वहाँ डाकघर में आपको ये बता दिया जाए कि सर्वर डाउन है और आपका पैसे, आपके पैसों का भुगतान नहीं हो पाएगा, तो यह एक बहुत बड़ी आपके लिए परेशानी का सबब बन सकता है कि जब आपका ही पैसा आपको ही डाकघर देने में असमर्थता व्यक्त करता सिर्फ इस वजह से कि सर्वर डाउन है। आपको हो सकता है उस समय बहुत परेशानी हो, कष्ट हो और आपको गुस्सा भी आए कि ये कौन सी बात होती है। जब मैनुअल काम होता था तब इनके बहाने अलग होते थे, अब आजकल ये सर्वर डाउन होने का बहाना बन गया है और जब भी कोई कर्मचारी किसी भी कारणवश काम नहीं करना चाहता है, भुगतान नहीं देना चाहता है, तो उसके पास दस बहाने होते हैं। ये सब बहाने ग्राहकों को परेशान करने के लिए भी अक्सर कर्मचारियों द्वारा इस्तेमाल किया जा रहा है। लेकिन इसकी सच्चाई का पता कैसे चले? अगर कोई कर्मचारी, डाकघर का कर्मचारी ये कह देता है कि आज सर्वर डाउन है, तो आपके पास तो कोई उपाय ऐसा है नहीं कि आप पता लगा सकें कि वाकई वो सच कह रहा है या झूठ कर। मैंने अपनी आंख से देखा है कि वो दिखाने के लिए अपने उस पूरे सिस्टम में से एक दो तार ढीला करके छुड़ा देते हैं और इंटरनेट होता है वो, और आप कह देते हैं कि देखिए सर्वर नहीं चल रहा है, इंटरनेट काम नहीं कर रहा है। और फिर जब उनकी मर्जी होती है तब वो अपना सिस्टम सही कर लेते हैं और सर्वर चलने लगता है। लेकिन ग्राहक का क्या है, जो डाकघर में जा रहा है उसे तो बेवकूफ़ बना दिया जाता है, और वह चूँकि बहुत जानकार नहीं है, बहुत उसके पास इतना समय नहीं है कि वह पीछे पड़े और वो पता लगाए कि ये सच कह रहा है कि झूठ कह रहा है, उसकी शिकायत करना और इन सब बवालों से बचने के लिए वो अपना चुपचाप चला जाता है। आज नहीं होगा तो कल होगा, कल नहीं होगा। और यह एक समस्या बहुत बड़ी समस्या है और इस समस्या के समाधान के लिए मैं व्यक्तिगत रूप से कुछ प्रयास कर रहा हूँ। अगर आप में से भी किसी ने इस तरह की किसी समस्या का सामना किया है और समय ना होने की वजह से आप इसके लिए कुछ नहीं कर सक, चाहते हुए भी कुछ नहीं कर पाए, तो अभी आप नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी उस समस्या का हमको बताइए, और अगर उसमें कुछ चाहते हैं आगे तो वह भी बताइए, या कब ये समस्या भी हाल फिलहाल की कोई समस्या हुई हो तो आप हमको ज़रूर बताइए नीचे कमेंट बॉक्स में। हमारे Mobile Number पर भी फ़ोन करके आप बता सकते हैं। और हमको लगता है कि सब लोग मिलजुल करके इस तरह की समस्या को उठाएं बड़े स्तर पर, तो इसकी सच्चाई तो पता चल ही सकती है कि ये वाकई सर्वर डाउन का खेल है या इसमें कहीं कोई सच्चाई है। क्योंकि सर्वर डाउन थोड़ा बहुत तो होता है, लेकिन पूरे दिन 10 बजे से 2 बजे तक एक डाकघर में आज मैंने देखा कि वहाँ का कर्मचारी चुपचाप बैठा था, कह रहा, सिर्फ इतना ही कहता रहा कि सर्वर डाउन है। व्यक्तिगत रूप से मैं इस पर आरटीआई आदि और शिकायत आरटीआई और बाकी जो तरीके हो सकते हैं उस पर कर रहा हूँ, प्रयास करूँगा कि पता लगाया जा सके। लेकिन अगर इसमें आप लोगों को भी इस तरह की समस्या का सामना करना पड़ा हो तो हमें इससे अवगत कराएं, ताकि इसमें कुछ हमें मदद मिले और एक इस बहुत बड़े समस्या से निजात मिल सके आम लोगों को। कम से कम सर्वर डाउन होने का बहाना बनाकर तो कोई कर्मचारी काम करने से अपने आप को न बचा सके। डाकघरों की स्थिति सरकार जहां एक तरफ प्रयास कर रही है कि उसको सुधारा जाए, नए-नए इसमें तकनीक हो, विकास हो, डेवलपमेंट हो, लोगों को, ग्राहकों को इसका लाभ मिले, लेकिन कर्मचारियों के कारण ये संभव नहीं हो पा रहा है। आम लोगों को इन समस्याओं से जूझना पड़ रहा है, झेलना पड़ रहा है। तो इसी आशा और उम्मीद के साथ कि आप लोग भी इस समस्या के बारे में हमें बताएंगे। आगे के वीडियो में हम जब भी इसके बारे में कुछ नया हमको जानकारी मिलता है तो हम ज़रूर साझा करेंगे। तब तक के लिए हमें अनुमति दीजिए। नमस्कार।